Spotting errors या Error Detection कैसा रहे अगर आपको सेंटेंस देखते ही उसका एरर पता चल जाए? जी हां दोस्तों, आज की वीडियो देखने के बाद यह मुमकिन होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बिना रूल्स रटवाए ये टॉपिक कवर कराने वाला हूं और फिर ये मुश्किल सा दिखने वाला टॉपिक भी आपको बहुत इजी लगने वाला है। फिर चाहे आप CUET की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो या किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हो, so without any delay let's get started. दोस्तों, अगर आप CUET की तैयारी कर रहे हो, किसी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो या किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हो और आपके एग्जाम में spotting errors या Error Detection का क्वेश्चन आना है, तो उसकी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए वो मैं आपको समझाता हूं। इसके लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट है क्लैरिटी ऑफ माइंड। आपका माइंड क्लियर होना चाहिए। अब ये spotting error का क्वेश्चन होता क्या है भाई, इसमें आपको ना एक इंग्लिश का सेंटेंस दिया जाता है और आपसे कहा जाता है कि इसमें कोई ना कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक है, आपको उस मिस्टेक को पहचानना है, आइडेंटिफाई करना है और उसको करेक्ट करके लिखना है। इसके लिए आपको एक नंबर दे दिया जाता है, ठीक है। अब सुनने में तो बड़ा आसान है, लेकिन करने में उतना ही मुश्किल लगता है। क्यों? अब भाई गलती तो कोई भी हो सकती है ना, सेंटेंस में कोई भी मिस्टेक हो सकती है। अब क्या वो मिस्टेक होगी, बड़े परेशान हो गए। ऐसा नहीं होता कि कोई भी मिस्टेक हो जाएगी। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगी कि क्या मिस्टेक हो सकती है। तो हमें ना अंधेरे में तीर नहीं चलाना है, पागल नहीं हो जाना है, हाथ पैर नहीं फुला लेने, अरे पता नहीं क्या मिस्टेक आ जाएगी, मैं पहचान पाऊंगा कि नहीं, पहचान पाऊंगी कि नहीं। नहीं, मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं, ध्यान से सुनो, बस आराम से बैठ के सुनो, आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और ये मुश्किल सा दिखने वाला सवाल आसान लगेगा। देखो ट्रिक क्या है, सेंटेंस में कोई ना कोई गलती होगी। अब गलती किस चीज की होगी ये आपको मालूम होगा। कैसे मालूम होगा? वो ऐसे मालूम होगा कि कोई भी इंग्लिश का सेंटेंस हो, मैंने क्या कहा मेरे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मैंने आपसे कहा कि कोई भी इंग्लिश का अगर सेंटेंस है उसके अंदर ना पूरी इंग्लिश की दुनिया का कोई भी सेंटेंस, इंग्लिश का, इस दुनिया का कोई भी सेंटेंस है, वो ना दो चीजों पे चल रहा होता है। किन चीजों पे? दो चीजों पे चल रहा होता है। पहली, पहली चीज क्या होती है? वर्ब। क्या होती है? वर्ब, यानी क्रिया। अब वर्ब कौन सी हो सकती है? हेल्पिंग वर्ब भी हो सकती है, मेन वर्ब भी हो सकती है, कोई भी वर्ब। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये इस तरह से समझ लो जैसे किसी ह्यूमन बॉडी के अंदर दिल होता है ना, दिल उतना ही इंपॉर्टेंट होता है। अब ये मत कहना हमारा दिल किसी और को दे रखा है हमने, हमारा दिल आपके पास है, वो नहीं। दिल जो ह्यूमन बॉडी के अंदर फिजिकली प्रेजेंट होता है वो, तो इसी तरह से एक वर्ब होती है सेंटेंस के अंदर, ठीक है जी। सबसे इंपॉर्टेंट होती है वर्ब। और दूसरी क्या चीज होती है? दूसरी क्या चीज होती है? दूसरी चीज होती है सेंटेंस का सब्जेक्ट, यानी सिंगुलर और प्लूरल। क्या? सिंगुलर और प्लूरल। जिस भी इंसान ने, जिस भी व्यक्ति ने इस चीज को समझ लिया, इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया, अगर आपको ये चीज क्लियर हो गई कि सेंटेंस के अंदर दो ही चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं spotting error से रिलेटेड, वो क्या, उस सेंटेंस में वर्ब क्या है और दूसरी वो सिंगुलर है या प्लूरल है। ये अगर आपको मालूम है ना, अगर इस चीज को माइंड में रख लिया, सब कुछ चीजें आसान हो जाएंगी। कैसे आसान होंगी? सुनो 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 सुनो। सेंटेंस में वर्ब कैसे बदलेगी, वर्ब का क्या रोल होगा Error Detection के अंदर।
भाई आपको जो भी सेंटेंस दिया गया होगा ना, उसमें वर्ब की गलती दे रखी होगी। वर्ब की क्या गलती हो सकती है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी कि सेकंड फॉर्म आएगी कि थर्ड फॉर्म आएगी, वर्ब में आईएनजी जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा, वर्ब में एस या ईएस जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा, या वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है तो यही आपको बताएगी कि ये एक्टिव वॉइस है कि पैसिव वॉइस है। यानी ये वर्ब ना हमें बहुत सारी बातें बता देगी। इससे हमें पूरे सेंटेंस का आइडिया हो जाएगा कि ये कौन से टेंस में है और इस टेंस में कौन सी वर्ब इस्तेमाल होनी चाहिए थी और कौन सी इसमें हो रखी है। इसके अलावा इसका जो सब्जेक्ट है उसका आपस में क्या कनेक्शन है, ये सारी बातें वर्ब बताएगी। ठीक है, तो इतना क्लियर हो गया। दूसरा सिंगुलर और प्लूरल। अब सिंगुलर और प्लूरल का भी बड़ा कमाल का रोल होता है, जिसे हम कहते हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। इसके सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों पता है क्या किया जाता है? आपको ना सब्जेक्ट दे देंगे सिंगुलर और वर्ब लगा देंगे वहां प्लूरल वाली, और वहां से आपसे पूछेंगे बताओ इसमें गलती क्या, आप पकड़ लोगे। यानी आपको यह भी देखना सिंगुलर है कि प्लूरल है। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जो दिखने में प्लूरल लग रहे होते हैं लेकिन उनमें वर्ब सिंगुलर आनी होती है। मैं करके भी बताऊंगा आपको आसानी से। लेकिन अभी मोटा मोटा क्या है, मोटा मोटा मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर आप spotting error में महारत हासिल करना चाहते हो तो ये दो चीजें अपने माइंड में क्लियर रखना। क्या कि एक तो वो वर्ब, उसकी वर्ब क्या है। सबसे पहले देखो वर्ब क्या है, वर्ब को टटोलो। ये एक्सपर्ट वाली बात है कि वर्ब देखूंगा, मैं बैठूंगा सेंटेंस देखूंगा, उसमें वर्ब देखूंगा कि वर्ब क्या है, उसको टटोलूंगा, वो मुझे सारा आइडिया दे देगी वर्ब। उसी में गलती भी हो सकती है और वही बाकी सेंटेंस के बारे में भी मुझे जानकारी दे देगी। दूसरी चीज कि उसका सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है कि प्लूरल है, और अगर सिंगुलर है तो क्या सिंगुलर वर्ब लगा रखी है, क्या सिंगुलर वर्ब है कि नहीं, अगर प्लूरल है तो क्या प्लूरल वर्ब लगा रखी है। अच्छा सिंगुलर है तो बाकी चीजें भी सिंगुलर के वर्ब के हिसाब से ही चल रही है कि नहीं, या सिंगुलर सब्जेक्ट के हिसाब से ही चल रही है कि नहीं। ये सारी बातें हमें इन दो चीजों से पता चलती हैं जब हम spotting error का काम करते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट, वर्ब का सबसे ज्यादा इस्तेमाल कहां होता है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं। वर्ब की पूरी कहानी टेंसेस पे आके रुक जाती है। कहां? टेंसेस। ऑफ टेंसेस के क्या सारे रूल याद करने हैं? आपके माइंड में रूल्स होने चाहिए, जरूरी नहीं है कि आप पूरा रट के जाओ, माइंड में रूल होने चाहिए। अब टेंसेस को कैसे पकड़ना है spotting error में, कैसे आपकी फाउंडेशन बनाएगा वो बताता हूं। दोस्तों spotting error या error detection में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपको टेंसेस की नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि टेंसेस के बेस पे आपसे सवाल पूछा गया है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। और सिर्फ आपके एग्जाम में ही नहीं, नॉर्मल किसी एंट्रेंस एग्जाम में ही नहीं या फिर competitive exams में नहीं, यूपीएससी का क्वेश्चन पेपर आपके सामने ये रहा, यहां पर टेंसेस के ऊपर कुछ क्वेश्चन पूछे गए। अब यूपीएससी का नाम सुनते हाथ पैर फूल गए ना, हाथ पैर फूल गए ना। अभी जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा ना, उसके बेस पे उसको यूज करते हुए आप इस यूपीएससी के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे अभी के अभी, ये बिल्कुल लाइव होगा। ठीक है, तो चलो पहले बताता हूं क्या है तरीका टेंसेस को समझने का। बहुत आसान है मेरे प्यारे बच्चों, इतना आसान है कि जिसकी कोई हद नहीं। लेकिन हम क्या करते हैं, हमें ना सारी चीजें बिखरी हुई मिलती हैं, हमें क्या होता है हमारे साथ, हमें सारी चीजें बिखरी हुई मिलती हैं, हमें समझ नहीं आता इंग्लिश को हम क्या हमारा अप्रोच रहना चाहिए, क्या एटीट्यूड रहना चाहिए, इसलिए हम परेशान हो जाते हैं। लेकिन मैं आपको सारी चीजें समेट के दे रहा हूं, तो ले लो बस अब, ठीक है। तो भाई टेंसेस को करने का तरीका क्या होता है? टेंसेस के बहुत सारे रूल्स होते हैं, जो भी रूल्स हैं वो अपनी जगह, हम उनसे कोई ना इत्तेफाकी नहीं रख रहे, वो ठीक है भाई, रूल्स हैं, हाँ है, वो हमने समझ रखे हैं, वीडियो बना के मैंने आपको दे रखी है, मोर देन 50 मिलियन व्यूज है उसके ऊपर, यानी 5 करोड़ से ज्यादा लोगों ने वीडियो देखा है। हाँ जी, ये, ये रिकॉर्ड है, यूट्यूब पे सबसे ज्यादा देखा गया वीडियो है। तो आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो वो देख के पहले टेंसेस क्लियर कर लेना, बहुत आसान है, बहुत आसान तरीके से समझा रखा है, ठीक है। अब टेंसेस को कैसे यूज करना है, कैसे Error Detection में टेंसेस से आपको पकड़ना है कि गलती क्या है टेंसेस की, ध्यान से सुनो। टेंसेस का कोई भी क्वेश्चन होगा ना आपका, कोई भी क्वेश्चन होगा आपके Error Detection वाले सवाल में, तो उसमें ना आपको एक हिंट दी गई होगी। क्या दी गई होगी? एक हिंट दी गई होगी। हिंट इस तरह से दी गई होगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि वो टेंस कौन से टेंस, वो टेंस, वो सेंटेंस कौन से टेंस में है, ठीक है। यानी आपसे कह दिया जाएगा, मान लो कोई पास्ट इंडेफिनिट की बात हो रही है या पास्ट टेंस की बात हो रही है, तो उसमें जानबूझ के बोल दिया जाएगा कि लास्ट नाइट ऐसा वर्ड यूज कर दिया जाएगा, या फिर लास्ट इवनिंग ऐसा वर्ड यूज कर दिया जाएगा, अब यस्टरडे इस तरह का वर्ड यूज कर दिया जाएगा, ताकि आपको पता चल जाए कि ये पास्ट का टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट है कि पास्ट कंटिन्यूअस है, वो आप देख लेना। लेकिन इतना क्लियर हो जाएगा कि हाँ ये पास्ट का है, और जब आप सेंटेंस को पढ़ोगे तो ये भी आपको समझ में आएगा कि ये तो पास्ट कंटिन्यूअस का है। सेंस लगाओगे सवाल का जवाब आपको अपने आप मिल जाएगा, ठीक है। तो करना क्या है, पहले सेंटेंस देखा मैंने, सेंटेंस में देखा वहां पे मुझे वर्ब का कुछ झोलमोल लगा। सबसे पहली नजर तो मेरी वर्ब पे पड़ी कि वर्ब की कौन सी फॉर्म लगी हुई है। फिर मैंने देखा टेंस कौन सा, क्या पास्ट है? हाँ पास्ट है। तो अब वहां से पकड़ना कि पास्ट इंडेफिनिट है तो कौन सी फॉर्म होनी चाहिए, पास्ट कंटिन्यूअस है तो कौन सी फॉर्म होनी चाहिए। क्लियर हो गया। इसी तरह से आपके साथ क्या कर दिया जाएगा, मान लो ये चीज नहीं दे रखी, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं अगर ये नहीं भी, नहीं भी दे रखा, अगर पास्ट का टेंस नहीं है फिर क्या होगा, मान लो कोई प्रेजेंट का है, प्रेजेंट परफेक्ट है, तो उसमें जानबूझ के हैज और हैव का इस्तेमाल किया गया होगा सब्जेक्ट के बाद, और वहां मेन वर्ब की फॉर्म में कोई ना कोई मिस्टेक की गई होगी। मान लीजिए हम फर्स्ट फॉर्म लगा दी गई होगी, आप फर्स्ट, आप देख लोगे कि हाँ जी ये यहाँ गड़बड़ है, यहाँ हैव आया हुआ है और यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म क्यों लगा रखी है, फिर ऐसा तो कभी होता ही नहीं। इसी तरह से मान लो यहाँ पे हैज हैव की जगह आना था हैव, लगा दिया हैज, जो कि गलती है, और यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म ही लगाई, यानी सिंगुलर प्लूरल की मिस्टेक हुई। सिंगुलर वर्ब है और लगा वहां पे कौन सी फॉर्म दी कि भाई प्लूरल वर्ब लगा दी, या फिर प्लूरल आपका सब्जेक्ट है और फॉर्म कौन सी लगा दी, सिंगुलर। इतना क्लियर हुआ। तो इस तरह से हमें टेंसेस को पकड़ना है। कैसे पकड़ना है कि उस सेंटेंस में देखना है क्या कोई ऐसा वर्ड तो इस्तेमाल नहीं कर रखा जो हमें हिंट दे रहा हो कि कब की बात हुई है। बहुत बार ऐसा ही किया जाता है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है तो वहां देखो कि हेल्पिंग वर्ब कौन से लगा दी इन्होंने, क्या हेल्पिंग वर्ब सही लगी हुई है, क्या उसके साथ वर्ब दोनों सही बैठ रहे हैं एकदम, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, हैज कहीं भी हो, किसी के भी साथ हो, ये ट्रिक वाली बात है, उसके साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ही तो आती है।
आपको टेंस को रटने की भी जरूरत नहीं है यहाँ पे। कभी इज एम आर के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म देखते हो क्या टेंस में? कभी भी नहीं होती। अगर वो लगी हुई है यानी कोई ना कोई गड़बड़ है, माइंड में एकदम से घंटी बजनी चाहिए कि नहीं, ठीक है। तो ऐसे अपने कॉमन सेंस को प्रिवेल करते हुए आपको अपना अप्रोच यहाँ पे रखना है टेंसेस के क्वेश्चंस में। आओ जैसा कहा था वो करा देता हूं। यहाँ पे यूपीएससी का क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन पेपर, कितने आसान सवाल पूछे गए हैं, देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन है भाई। Use the correct forms of the verb given in brackets. Brackets में करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब करनी है आपको। द चाइल्ड, और फिर यहाँ पे verb the steal the show last evening. हा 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 हा, लास्ट इवनिंग पकड़ लिया, यानी बीते हुए कल की बात है, यानी पास्ट टेंस ही है। अब पास्ट टेंस में भी कौन सा हो सकता है कि भाई आवाज क्या निकल रही है इसकी कि बच्चे ने क्या कर लिया, शो को स्टील कर लिया, यानी चोरी कर लिया। अब चोरी ऐसा नहीं कि चुरा लिया उनने कोई, वो चोर नहीं है भाई, चोर उचक्का नहीं है। इसका मतलब था कि उसने वाहवाही लूट ली, बहुत बढ़िया उसने वहां पे शो किया, ठीक है। तो यहां पे क्या था, ये एक इवेंट था। क्या कंटिन्यूस की बात हो रही है? नहीं। क्या वो पूरा काम हो चुका था ऐसा कहना चाह रहा है? नहीं। सीधी सी बात है, पास्ट इंडेफिनेट है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाना चाहिए, द चाइल्ड, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, रेड ले लेते हैं या फिर, ठीक है। तो ओके, यहां पे आंसर क्या हो जाएगा, यहां सेकंड फॉर्म आ जाएगी, the child stole the show last evening, second form आ जाएगी। इसी तरह से द मैन, उसके बाद रीड है the newspaper when I entered the room. देखो इसने मुझे हिंट दी, when I entered the room, यहां से मुझे पता चला भाई मैं भी कोई ज्ञानी नहीं हूं, कोई भी ज्ञानी नहीं है, कोई भी एक्सपर्ट नहीं है। एक्सपर्ट इंसान बनता है टेक्निक से, अपने कॉमन सेंस से, अपनी नॉलेज से, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी से। अगर आपका माइंड क्लियर है तो आप सही कर पाओगे। अब इस दुनिया में जिसका भी माइंड क्लियर है, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स है, क्लैरिटी ऑफ माइंड है, तो वो सही सही कर देगा। इसमें कौन सा जादू है, ठीक है। तो आओ देखते हैं भाई कि भाई जैसे मैं कमरे में घुसा, जब मैंने, जब मैं कमरे में एंटर किया, आज की बात थोड़ी है, कल किया होगा, पुरानी बात है, पास्ट की बात है। तो क्या कर रहे थे, मैन क्या कर रहा था, न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, यानी कोई आदमी न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, यही तो आवाज आएगी कि भाई जब मैं कमरे में घुसा तो एक आदमी पेपर पढ़ रहा था, यानी कंटिन्यूअस की बात हुई है ना। अब कंटिन्यूअस में क्या यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आती है कभी भी नहीं, तो यहाँ क्या आ जाएगा, द मैन वॉज रीडिंग। बताओ मैंने बहुत सारे इसमें रूल लगा दिए क्या, बताओ क्या यहाँ पे मैंने आ, अल्फा बी, बीटा गामा या फिर मैंने आइंस्टाइन के कोई लॉ ऑफ मोशन लगाया क्या? कुछ भी नहीं है, ये तो ये तो बस माइंड की बात है, कॉमन सेंस है। इसी तरह से जितने भी आप यहाँ सेंटेंस देख रहे हो उनमें आपको हिंट दी गई होगी, जो गलती आप खुद पकड़ लोगे, ठीक है जी। तो ये कहानी थी हमारी टेंसेस की, जो कि बड़ी आसान थी कि टेंसेस को आपको सबसे पहले फाउंडेशन आपको अपना लेके आना है टेंसेस का, कि कोई भी Error Detection का अगर आप क्वेश्चन कर रहे हो या Error Detection की तैयारी कर रहे हो तो आपको टेंसेस को कैसे अप्रोच करना है, टेंसेस की नॉलेज भाई होनी चाहिए। और पहले देखो टेंस में तो कोई गलती नहीं है, यहीं से आपको सारा आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की क्या गलतियां होती है और क्या ट्रिक वहां लगानी है वो देखो। एग्जामिनर का सबसे फेवरेट टॉपिक spotting error का सबसे hot topic subject verb agreement, यानी सब्जेक्ट का वर्ब के साथ एग्रीमेंट कराना। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर तो वर्ब भी उसके साथ सिंगुलर, सब्जेक्ट अगर प्लूरल तो वर्ब भी उसके साथ प्लूरल। अब इस टॉपिक को याद कराने के लिए, समझाने के लिए आपको दुनिया भर के रूल्स रटवाए जाते हैं, है ना, जिन्हें रटने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपको उन रूल्स के पीछे का लॉजिक मैं समझा दूं ना तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आपको एक बार देखते ही पहचान लोगे, अरे सही तो लिखा हुआ है, रटवा क्यों रहे हो। वही काम मैं आपसे आज करवाने वाला हूं। अब आप मेरे हाथ में इस कैंची को, इस सीजर्स को देखकर परेशान होंगे कि मैं हाथ में क्यों लिए हुआ हूं, ठीक है। ये मैं इसलिए लिए हुआ हूं क्योंकि मेरे बाल बहुत बढ़ गए हैं और मैं उन्हें काटना चाह रहा हूं। नहीं, ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं है। ध्यान से देखो बच्चों, ये क्या एक सीजर्स है, यानी इसके अंदर दो ब्लेड हैं। अब इसका नेचर ऐसा है, इसका नेचर ऐसा है कि इसको हमेशा सीजर्स ही कहा जाता है। ये पैदा ही प्लूरल हुई है, अकेली ये ब्लेड किसी काम की नहीं थी, इसलिए इसको सीजर्स कहा गया। यानी इसका सिंगुलर कुछ होता ही नहीं है, इसको हमेशा सीजर्स ही कहेंगे और प्लूरल ही रहेगा और प्लूरल वर्ब ही इसके साथ इस्तेमाल की जाएगी। ऐसे ही पतलून, पैंट होती है, पैंट भी कभी एक टांग की पैंट देखी है क्या? नहीं, दो ही होती हैं, दो टांगे होती हैं उसके अंदर ऐसे करके, वो भी हमेशा प्लूरल ही पैदा हुई है। उसकी सिंगुलर की आप, आप कोई उम्मीद ही नहीं कर सकते। You can not think about a single pant के भाई एक ही है उसके अंदर, सिर्फ एक ही लेग है बस, ऐसा नहीं हो सकता ना। तो इस तरह के ऐसे वर्ड्स होते हैं, चीजें होती हैं जो पैदा ही प्लूरल या पैदा ही सिंगुलर होती हैं। अब उनके पीछे क्या कौन सी वर्ब लगानी चाहिए भाई? हमेशा इसके साथ क्या प्लूरल वर्ब आनी चाहिए कि नहीं? दिल से आवाज आ रही तो बता दो, दो ब्लेड देखकर आ रही है ना, बिल्कुल ऐसे ही पैंट के साथ क्या अब मेरे को प्लूरल वर्ब लगानी चाहिए? बिल्कुल लगानी चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो ऐसे होते हैं कि पैदाइश से ही, उन वर्ड्स की पैदाइश से ही उनके पीछे का लॉजिक ही ये कहता है कि या तो सिंगुलर ही है, सिंगुलर पैदा हुए तो सिंगुलर ही मर जाएंगे, ऐसे प्लूरल पैदा हुए तो प्लूरल ही मर जाएंगे। वही सब मैं आज आपको सिखाने वाला हूं। तो आइए सीखते हैं वो tick tips and tricks. Use singular verb with these singular uncountable noun. भाई आपको ये जो यहां पे मैंने लिख दिए ना अलग से स्पेसिफिक, इन वर्ड्स के साथ हमेशा आपको सिंगुलर वर्ब यूज करनी है। क्यों करनी है बता तो रहा हूं, क्योंकि ये हमेशा ही सिंगुलर ही रहते हैं, इनका प्लूरल नहीं बन पाता। कैसे, आओ देखते हैं। जैसे कि फर्नीचर, अब फर्नीचर ना बहुत सारी चीजों का एक ग्रुप होता है अपने आप में, एक से ज्यादा फर्नीचर क्या प्लूरल क्या बनाओगे उसका, कुछ भी नहीं। तो फर्नीचर है तो इसके साथ इज का ही इस्तेमाल होगा। क्या फर्नीचर इज होगा, फर्नीचर आर नहीं होगा। क्लियर हो गया माइंड? चलो जी अगला, ऐसे पोइट्री, पोइट्री कविता, कविताएं जो हम लिखते हैं, शायरी, शेरो शायरी या कविताएं जो होते हैं, ये इसका भी कोई प्लूरल नहीं होता, पोइट्री ही रहेगा, इसके साथ भी इजी आएगा। ऐसे न्यूज, अब न्यूज को क्या प्लूरल बनाओगे, खबरें, अब उसे खबर बोल दो या खबरें बोल दो, बात एक ही, आप कहोगे क्या उसको न्यूज ही कहोगे। एडवाइस, हेयर, सबसे इंपॉर्टेंट हेयर, बाल। भाई बालों में तो हर कोई परेशान रहता है, बड़े बड़े बुद्धिजीवी भी इसमें गलती कर देते हैं, क्या कि बालों को सिंगुलर और प्लूरल करना शुरू कर देते हैं। माई हेयर, योर हेयर्स, भाई हेयर्स नाम की कोई चिड़िया नहीं होती। आपको इन जनरल याद रखना है कि हेयर हमेशा सिंगुलर प्लूरल सेम ही रहेगा, ये हेयर्स नहीं होता। योर हेयर इज ब्यूटीफुल, इस तरह से मैं कहूंगा, योर हेयर आर ब्यूटीफुल नहीं होगा या योर हेयर्स आर ब्यूटीफुल नहीं होगा। क्लियर हो गया? चलो जी एडवाइस हो गया, अल्फाबेट हो गया, इंफॉर्मेशन, स्टेशनरी, मशीनरी, बिजनेस और नॉलेज, ये ऐसे वर्ड्स हैं जिनका कोई प्लूरल नहीं होता, इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी। आओ चलो आगे देखते हैं, कुछ एग्जांपल भी मैंने लिखे हैं आपके लिए। बिल्कुल, हर हेयर, अब बताओ इसके अंदर क्या आएगा। मैंने क्या बताया आपको, लॉजिक पे जाना है। हर हेयर, यहां पे क्या आएगा, सिंगुलर वर्ब आएगी ना यहाँ पे, तो क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा। हर हेयर इज व्हाइट, कि उसके बाल सफेद है, ठीक है जी। आगे आ जाओ, इंफॉर्मेशन कैसी है, इंफॉर्मेशन आर आएगा क्या? नहीं भाई, इंफॉर्मेशन का क्या ही प्लूरल बनाओगे, द इंफॉर्मेशन इज फेक. ऐसे the furniture of the her of her house is, यहां पे भी क्या आ जाएगा, इज वेरी एक्सपेंसिव। ऐसे your advice is worth appreciation. इस तरह से एग्जाम में अगर आपके आ जाता है और इन सबके साथ आर लगा होता है तो माइंड में क्लियर है कि भाई आर नहीं आएगा, इज आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर अच्छा, इनको अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको खुद जवाब मिल जाएगा कि इनके साथ सिंगुलर क्यों आया, क्योंकि भाई इनका प्लूरल नहीं बन सकता। बना के देख लो अगर आप बना सको तो। चलो जी आगे बढ़ते हैं। आगे भाई, use singular verb with the following pairs. अब कुछ पेयर्स ऐसे हैं, यानी कोई पेयर्स, कुछ ऐसे पेयर्स हैं जिनके साथ भी आपको सिंगुलर वर्ब यूज करनी, क्योंकि वो हमेशा ऐसे रहते हैं, एक साथ ऐसे जुड़े हुए होते हैं, उन्हें कभी कोई अलग नहीं कर सकता। रोमियो जूलियट, लैला मजनू, जो भी आप समझो, ये वही होते हैं भाई, इन्हें अलग नहीं कर सकते, मर जाएंगे लेकिन अकेले नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो आओ भाई चलो देखते हैं क्या है वो ब्रेड एंड बटर है, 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 है क्या जोड़ है, बिना बटर का ब्रेड कैसा लगेगा, खा के देखना जरा, खाया नहीं जाएगा। आपको उसके साथ क्या लगाना लगे पड़ेगा, मक्खन ही लगाना पड़ेगा भाई। चाहे कितना ही जैम लगा लो, कितनी दूध की मलाई लगा लो, कोई फायदा नहीं होता जब तक ब्रेड के ऊपर बटर नहीं आता। तो ये हमेशा बेचारी एक ऐसे थे, ये जुड़े हुए थे, इनको क्या अलग मानोगे, इनको अलग नहीं मानोगे। वैसे रूल क्या कहता है, वैसे रूल क्या कहता है सर बताओ ना, वैसे रूल क्या कहता है? वैसे तो रूल ये कहता है कि मान लो मैंने कहा सीता एंड गीता, यहां पे मैंने डैश लिखा और लिखा फ्रेंड्स, मैं कहना चाहता हूं सीता और गीता फ्रेंड्स हैं, सीता और गीता दोस्त हैं। अब ये क्या सब्जेक्ट सिंगुलर था? नहीं, सीता ये रहा और गीता ये रही, ये दो हैं और इनको एंड ने जोड़ा हुआ। तो एंड देखते मेरे दिमाग में घंटी बजी कि ये सिंगुलर तो नहीं है, ये प्लूरल हो गया। क्या हो गया, ये प्लूरल हो गया। और इसके साथ क्या लगाना चाहिए मुझे, आर लगाना चाहिए। क्या ये सही बात है? इतना सबको समझ में आता है। Sita and Geeta are friends, बिल्कुल सही है, सीता और गीता दोस्त हैं। लेकिन इस एंड का इस्तेमाल अगर यहां इस तरह के शब्दों में हो जो दिखने में तो एंड लग रहा है, हाँ लग रहा है एंड, लेकिन उनका जो रिश्ता है वो जन्म जन्म का नाता है। तो ऐसे नातों के लिए, ऐसे रिश्तों की हम रिस्पेक्ट करेंगे। इंग्लिश ग्रामर में हमने उनको इज्जत दी, उनके रिश्ते की हमने रिस्पेक्ट की और उनको हमने एक माना। तो ब्रेड एंड बटर दिखने में तो लग रहा है कि दो अलग अलग है, इसके साथ भी आर लगा दूं, इसके साथ भी मैं आर का इस्तेमाल करूं या हैव का इस्तेमाल करूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि ये एक है। तो ब्रेड एंड बटर के साथ भी जैसे सिंगुलर वर्ब ही इस्तेमाल होगी, इज आ जाएगा।
ऐसे ही hammer and sickle, hammer and sickle, हथौड़ा देखा है, और सिकल एक इस तरह की वो होती है ना, हिंदी में मुझे नहीं मालूम उसको क्या कहते हैं, वो होती है ना इस तरह से जो काटने के लिए इस्तेमाल की जाती है, नहीं छेनी नहीं होती, कुछ और होता है वो वो मैं, हम लोग यार मेरा गांव से ज़्यादा ताल्लुक नहीं है ना, मुझे इस चीज़ों का पता नहीं, आप मुझे बताना सिकल को क्या होता है, वो हिंदी में उसको क्या कहते हैं। Slow and steady, slow and steady सुनने में ऐसा लग रहा है दो हैं, लेकिन हमेशा एक साथ ही बोला जाएगा। कभी तुमने देखा स्टेडी को अलग सुनते हुए कहीं? नहीं, ये हमेशा एक साथ चलते हैं। जैसे आपको बेस्ट फ्रेंड है ना, जो हमेशा आपके साथ ही फेल होता है, आपके साथ ही पास होता है, हमेशा आपका साथ देता है। स्कूल आप नहीं जाओगे मैं नहीं जाऊंगा, खाना उसने नहीं खाया मैं नहीं खाऊंगा, वहां मैं नहीं घूमा तो वो भी नहीं घूमेगा, आप दोनों सोनू मोनू साथ ही हो। इसी तरह से ये भी होता है, ठीक है। राइस एंड करी, ऐसे sum and substance, bag and baggage, horse and carriage, time and tide. अब दिखने में इन सबके साथ एंड लगा हुआ है, लेकिन ये प्लूरल नहीं है, नहीं है, नहीं है। और मैं दिल पे हाथ रख के कह सकता हूं कि प्लूरल क्यों नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि भाई ये एंड जरूर है, लेकिन ये एंड इन दोनों को जोड़ को दिखा रहा है, जो जोड़ बहुत फेविकोल से भी पक्का है, एक ही है ये। क्लियर हो गया? चलो इतना क्लियर हो गया। अब एक और लॉजिकल क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। मैंने आपसे क्या कहा, अंडरस्टैंडिंग देखो, अंडरस्टैंडिंग क्या, सिंगुलर प्लूरल वर्ब का रूल ऐसे लगाना कि अगर वाकई में कोई एक है तो तो सिंगुलर वर्ब, लेकिन अगर दो है तो प्लूरल। क्लियर है इतना माइंड क्लियर है? करके दिखाओगे कुछ? चलो देखते हैं। अब black and white dog dash in my room, इसमें क्या आएगा? जल्दी से कमेंट करके बताओ क्या आएगा इसमें। इसका आंसर मैं बाद में दूंगा, पहले मैं आपके कमेंट पढ़ लूंगा। ओके नेक्स्ट देखते हैं। The teacher and guide dash come to see me. यह सेंटेंस था द टीचर, क्या था? द टीचर, के मेरा टीचर और गाइड। यहां पे जो टीचर इसी को तो गाइड कहा जा रहा है कि जो मेरे टीचर हैं और गाइड हैं। अब यहां क्या सिंगुलर लगाओ प्लूरल? यहां आएगा singular has come to see me, क्योंकि मैंने देखा कि जिसको गाइड कहा गया उसी को टीचर कहा गया। हाँ हाँ एंड लग रहा था, लेकिन मुझे इससे फर्क नहीं पड़ा। क्यों? बात तो एक ही इंसान की की गई है, सिंगुलर ही तो है वो। ऐसे जो मैंने पहले सेंटेंस कहा था, अब ब्लैक एंड व्हाइट डॉग, क्या ये ब्लैक एंड व्हाइट डॉग कोई और है? क्या ब्लैक डॉग अलग है व्हाइट डॉग अलग है? हाँ ऐसा है क्या? नहीं नहीं, नहीं, जैसे कहते थे ब्लैक एंड व्हाइट मूवी, ऐसे भी कहा जाता है ना, ये वही चीज है। ब्लैक एंड व्हाइट रूम, ये वही चीज है। तो यहां भी क्या आएगा? सिंगुलर आएगा। The black and white dog is in my room, कि ब्लैक और व्हाइट कलर का कुत्ता मेरे कमरे में है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। जिन्होंने भी सही जवाब दिया था good luck. Only bread and butter, अब इसका जवाब तो आप, आप दोगे, बहुत समझाया था, ठीक है। वही लैला मजनू वाला सीन हमेशा साथ रहता है भाई, इनको नहीं कोई हटा सकता, मर जाएंगे, अलग नहीं होंगे, ठीक है जी। चलो ये हमने करा दिया, अब आगे बढ़ते हैं। Use plural verbs with the following words. अब ये जो वर्ड्स हैं इनके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब ही इस्तेमाल की जाएगी। क्यों? क्योंकि ये ऐसे वर्ड्स हैं जिनकी पैदाइश ही प्लूरल हुई है। अब आप खुद देखना और मुझे बता देना कि भाई ये प्लूरल वर्ब क्यों ना आए।
सिजर्स, कैची, भाई दो ब्लेड होते हैं, हमेशा कहते हैं इसको सिजर्स हैं, तो क्यों सिंगुलर वर्ब लगाऊं इसके साथ? नहीं ना, प्लूरल वर्ब आ जाएगी। ट्राउजर्स, पैंट, हाँ एक टांग वाली पैंट मुझे दिखा दो, लाके दिखा दो, मैं तो लगा दूंगा सिंगुलर वर्ब, उसमें दो होती हैं, वो पैदा ही ऐसी हुई है, तो वो भी क्या हो जाएंगे, प्लूरल। ये कुछ इस तरह से है, क्लास में ऐसे बच्चे होते हैं ना जिन्हें कमेंट करने की आदत होती है, मस्ती करने की आदत होती है, कितनी सीरियस क्लास हो रही हो, कितने ही टफ क्वेश्चन हो रहा हो, वो अपनी मस्ती में लगे रहते हैं। इवन वो डॉक्टर इंजीनियर बनने के बाद भी उनके अंदर से ना वो चीज़ जाती नहीं है, वो हंसी मजाक करते ही रहते हैं जब कुछ भी हो जाए। ये इसी तरह के वर्ड्स हैं जो कभी सुधरते ही नहीं, हमेशा प्लूरल ही रहते हैं। आगे देख लो, पेंट्स हो गया, गैलोज हो गया, आर्काइव्स हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बिनोक्यूलर्स, दूरबीन, कभी एक आंख वाली दूरबीन लाना और मुझे देना, फिर मैं उसके साथ ना सिंगुलर लगाऊंगा, ठीक है। तो वही ये भी हमेशा ना दो होती हैं ये, इसीलिए इसके साथ भी प्लूरल वर्ब इस्तेमाल होगी। ऐसे रिचेस हो गया, रिमेन्स, सेविंग्स, सेविंग्स भी थोड़ी थोड़ी सेविंग हम इधर से करते हैं, उधर से करते हैं, और वो प्लूरल बनती है पूरी कंप्लीट, फिर सेविंग्स कहलाती है। Savings, proceeds, arrears, spectacles, contents, credentials, earnings, orders, customs, ये ऐसे वर्ड हैं जो हमेशा प्लूरल ही रहते हैं और इनके साथ प्लूरल वर्ब भी इस्तेमाल होती है। कुछ एग्जांपल दो ना सर। तो आपको माइंड क्लियर रखना है भाई, माइंड माइंड सब कुछ खेल यहां से होगा कि वर्ब पकड़ो, सब्जेक्ट देखो, सब्जेक्ट सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है कि प्लूरल है, वाकई में सिंगुलर है या बहकाया जा रहा है। चलो जी देखते हैं। वेयर, अब यहां पे क्या आ जाएगा, वेयर आर द सिजर्स, क्या आएगा, वेयर आर द सिजर्स, कि भाई सिजर्स कहां है। ऐसे ही orders are against your client के ऑर्डर्स जो हैं, जो कोर्ट से ऑर्डर्स आए वो क्लाइंट के अगेंस्ट हैं। Proceeds of the deal are very high, अब सुनने में एकदम से इज की आवाज आ रही, मन कर रहा है कि इज लगा दूं, लेकिन प्रोसीड्स के साथ हमेशा आर ही आएगा क्योंकि प्रोसीड्स अपने आप में एक प्लूरल है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो जी आगे बढ़ते हैं। दोस्तों कुछ और अमेजिंग और बड़े लॉजिकल रूल्स हैं जो रूल्स नहीं है, बेसिकली वो कॉमन सेंस है, आपकी अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है, वो भी देख लेते हैं। जैसे कि use verb according to the second subject, कहां कहां आपको सेकंड सब्जेक्ट को देखते हुए वर्ब यूज करनी है, बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, तरह तरह के एग्जाम में पूछा जाता है। आइदर और neither nor, not only but also, अगर इनका कहीं इस्तेमाल हो रहा होता है ना तो इनके सब्जेक्ट में हमेशा दो ही होते हैं सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट को देखना होता है कि उन दो सब्जेक्ट में जो नंबर सेकंड वाला सब्जेक्ट है वो क्या है। अगर वो सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब, अगर वो प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब। कैसे? कुछ इस तरह से, नाइदर हिज फादर, पहला सब्जेक्ट तो मेरा ये हो गया, नॉर हिज ब्रदर्स, अब ये मेरा दूसरा सब्जेक्ट हो गया, तो यहां पे सेकंड सब्जेक्ट कौन सा हुआ मेरा, ये रहा मेरा सेकंड सब्जेक्ट, ठीक है जी, सेकंड सब्जेक्ट विजिबल है आपको, ठीक है, ये सेकंड सब्जेक्ट है। अब यहां जो वर्ब आई ना, मेन वर्ब, अब जो ये आई, ये आएगी प्लूरल। क्यों आएगी प्लूरल? क्योंकि यहां पे ब्रदर्स था जो कि एक प्लूरल था, इसीलिए यहां पे प्लूरल वर्ब आ गई, वांट आ गई, वांट्स नहीं आया, जबकि फादर सिंगुलर थे, जो पहला सब्जेक्ट था मेरा वो सिंगुलर था, लेकिन मैंने उसको इग्नोर कर दिया, मैंने सेकंड सब्जेक्ट देखा, ठीक है। ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों किया, क्वेश्चन बनता है ऐसा क्यों किया, इसकी हिंदी बनाओ।
इसकी हिंदी देखो क्या बनती है, ना ही मे, ना ही, ना ही उसके पिताजी, ना ही उसके भाई उसकी तरक्की चाहते हैं। तो उसके भाई तरक्की चाहते हैं, जो असल में जो बात निकल के आती है जब हम इसकी हिंदी बना रहे होते हैं तो उसमें जो सेकंड वाला है ना उस पर जोर दिया गया होता है, इस वजह से वो मेन होता है, वो प्राइम होता है। ठीक है, चलो जी, हमें अब रूल भी पता चल गया, उसके पीछे का लॉजिक भी पता चल गया जो बड़ा लॉजिकल था। अब कभी भूलोगे? कभी नहीं भूलोगे। ठीक है जी, आगे देखते हैं ऐसे ही, आइदर ही, पहला मेरा सब्जेक्ट ये रहा, आइदर ही और हिज फादर। अब यहां पे क्या, उसके पिताजी क्या चाहते हैं, या तो उसके भाई, या तो वो, या तो वो या उसके पिताजी क्या करते हैं, पैसे को सेव करते हैं। तो यहां भी सेकंड क्या था, फादर था, सिंगुलर था, तो सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल हो गई, सेव्स हो गया। ठीक है, सेकंड सब्जेक्ट ये रहा। ओके, ऐसे ही not only his friends, not only his friends, his friends पहला सब्जेक्ट हुआ जो कि एक प्लूरल था, बट ऑल्सो हिज टीचर। अब हिज टीचर क्या है, ये मेरा सेकंड सब्जेक्ट है, जो हमेशा क्या है हमारा, अकॉर्डिंग टू सेकंड सब्जेक्ट हमारी वर्ब जाएगी, जो क्या है गाइड्स। यहाँ सिंगुलर था इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आ गई। क्यों आ गई? क्योंकि भाई ये प्राइम थे, फोकस थे। जब इसकी हिंदी निकालते हो तो हिंदी में आवाज जो लास्ट में निकलती है वो इस तरह, जिस तरह से लास्ट में आवाज निकलेगी उसी तरह से उसकी इंग्लिश भी बन जाएगी। ये लॉजिक आप आराम से इसमें अप्लाई करोगे, कोई टेंशन नहीं होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या है, एक और रूल है, use singular verb with the following. बड़ा मजेदार, बहुत आसान है, ये लिखे हुए पे मत जाना, अभी बताना इसके ट्रिक सुनो। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसमें ना हम थोड़ा सा एक डबल माइंड हो जाते हैं, बहुत एक हमें डायलेमा होता है कि भाई यार क्या है इसके अंदर, कौन सा वर्ड आएगा, इसमें कौन सी वर्ब आएगी, वो हमें नहीं पता होती। ठीक है, तो उस डिलेमा से निकलने के लिए बता देता हूं, इन वर्ड्स के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी। क्यों? क्योंकि यह है सिंगुलर, यह है सिंगुलर। कैसे? मैंने कहा मान लो ईच, ईच का मतलब हर एक, हर एक क्या दो होते हैं? नहीं, एक होता है। मैंने कहा एनी, एनी वर्ड इस्तेमाल कर दिया, एनी। अभी ना मैंने थिंग लगाया ना बॉडी लगाया, मैंने कुछ नहीं, सिर्फ एनी बोला। मैंने क्या बोला आपके सामने, ए एन वाई एनी। अब ये जो एनी बोला, अब एनी यानी कोई, अब कोई एक ही होगा, वो कोई बहुत सारे नहीं होते हैं, इसलिए ऐसे मैंने कहा सम, अब मैंने समबडी बोल दिया, समथिंग बोल दिया, कुछ भी बोला इसमें से, लेकिन सम अपने आप में क्या एक के बारे में बात हो रही है? नहीं, बहुत सारे सम नहीं होते हैं। ठीक है, मैंने कहा समवन, समवन ऐसे बोल दिया, तो समवन कौन होगा? एक ही तो होगा, किसी एक को तो बुला रहा हूं। समथिंग, कोई एक चीज होगी उसी को तो समथिंग कहा गया। सम तो इसलिए लगा दे क्योंकि मुझे उस चीज के बारे में पता नहीं था, इसलिए सम वर्ड यूज कर दिया, वरना किसी एक के बारे में तो बात कर रहा हूं। तो इनके अगर आप खंगाल के इनका डीएनए निकालोगे ना तो सिंगुलर का ही इसका सेंस क्या निकल के आएगा, सिंगुलर का। इसलिए यहां पे जो वर्ड लिखे मैंने एवरी, एवरी वन हो गया, समवन हो गया, समथिंग हो गया, समबडी हो गया, एनीबडी हो गया, नो वन, ये सब अपने आप में ही सिंगुलर है, इसलिए इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब इस्तेमाल होगी। क्लियर है? एक और देखते हैं जो कि बहुत बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, वो सुनो। यूज मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करनी किसके साथ? विद द फॉलोइंग, किनके साथ भाई? इन सब के साथ। कौन कौन सा? Usually, always, daily, often, never, seldom, every day, every year, normally, generally. अब इसमें ना हम फंसते हैं, पता है क्यों फंसते हैं? अभी आपके सामने सेंटेंस लिखता हूं, फिर आपको समझ में आएगा कैसे फंसते हैं। सेंटेंस था शी नेवर स्पीक ट्रुथ। अब बताओ इसमें क्या आएगा, क्या ये सही है? शी नेवर स्पीक, नहीं, गलत है, क्योंकि यहाँ क्या आएगा, she never, she never, और यहाँ क्या आ जाएगा, she never speaks आएगा। क्या आएगा, स्पीक्स आएगा। क्यों आएगा दोस्त स्पीक्स? क्योंकि नेवर लगने से सिंगुलर वर्ब नहीं बदल जाती, सिंगुलर सब्जेक्ट नहीं बदल जाता। She, she एक थर्ड पर्सन था, प्रेजेंट इंडेफिनिट में हमने पढ़ा हुआ है कि अगर थर्ड पर्सन होता है उसके साथ सिंगुलर वर्ब लगती है, ऐसी I S लग जाता है, इसलिए स्पीक्स होगा। तो ये नेवर, ये तो था ना नेवर, ये बड़ा शैतान था, बड़ा शैतान बच्चा था ये, इसने ना हमें कंफ्यूज आने की बड़ी कोशिश की कि नेवर देखते दिमाग में आए नहीं नहीं कुछ कुछ करते हैं, कुछ हरकत करते हैं, भौकाल मचाते हैं। भाई ऐसा कुछ नहीं करना, घबराने की बात नहीं है। तो इस तरह के जो वर्ड्स है ना, देखो ना यहाँ पे, तो ऑलवेज आ जाए किसी के साथ, I always, या आई के साथ तो चलो प्लूरल वर्ब ही लगेगी, कोई सिंगुलर सब्जेक्ट ले लो। रश्मि, रश्मि ऑलवेज, अब जो भी वर्ब आएगी ना सिंगुलर ही रहेगी, ऑलवेज से कोई लेना देना उसका नहीं है, ठीक है जी। तो रूल नहीं बदलता, ऑलवेज आ जाए, डेली आ जाए, ये जितने भी वर्ड्स हैं मैंने आपके सामने लिख दिए। एक और सबसे इंपॉर्टेंट वन ऑफ वाला, वन ऑफ वाला भी देख लो भाई, वन ऑफ वाला क्या सीन है। One of my friends dash a teacher. भाई बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल गलती करते हैं, बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े लोग गलती करते हैं इसमें। मैं चाहता हूं आप ही गलती ना दोहराएं। क्या है जी, वन ऑफ my friends, और मुझे बताओ इसमें क्या आना चाहिए, इज अ टीचर होगा या आर अ टीचर होगा? आप मुझे बताओ इज आना चाहिए कि आर आना चाहिए? और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसके साथ इज आएगा। क्यों आएगा? वन ऑफ my friends, अब फ्रेंड्स को देखते आर लगाते हैं सब, जबकि यहां ये भूल जाते हैं ये वन चीख चीख के कह रहा है कि वन वन मेरा एक दोस्त है, एक है वो, इसलिए यहां पर इज आएगा, सिंगुलर होगा हमेशा। वन ऑफ my friends होगा, वन ऑफ my students होगा। इस तरह के जितने भी वन ऑफ लग के वर्ड्स होंगे उनके साथ भी वर्ब सिंगुलर रहेगी। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। चलो जी एक और सेंटेंस है, द प्रिंसिपल सेल्डम कम। आप सेल्डम देख के डर गए, अब सेल्डम के साथ क्या, क्या मैं वर्ब चेंज करूं? नहीं, सिंगुलर है तो सिंगुलर लगाओ। द प्रिंसिपल सेल्डम, अब यहाँ क्या आ जाएगा, कम्स आ जाएगा। सिंगुलर है प्रिंसिपल, सिंगुलर लगा दे। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूं, वो सुन लो। देखो जी, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की मैंने आपको एक सोच दे दी है, एक अप्रोच दे दिया, एक एटीट्यूड दे दिया। क्या क्या आपको किस तरह से इसको देखना है, रटना नहीं है, कुछ भी मत रटना, कोई भी रूल रटने की जरूरत नहीं। कॉमन सेंस यहां पे देखना कि भाई क्या चीज कैसे है, बिल्कुल अपना कॉमन सेंस ना कॉमन मत करना, ठीक है, ठीक है, कॉमन ही रखना, कॉमन नहीं है आजकल, ठीक है। तो आपको बस उस चीज पे फोकस करना है। तो दोस्तों अब मैंने आपको spotting error के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए एक सोच दे दी है, एक आपका एक अप्रोच बता दिया कि क्या आपका अप्रोच रहने वाला है, कि माइंड में कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें लॉजिकल हैं, कॉमन सेंस लगाओगे ना तो आंसर मिल जाएगा। तो अब उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी चीजें अच्छे समझ में आ गई। फिर भी कहीं कोई डाउट आता है ना, कोई भी क्वेरी आती है, इंस्टाग्राम पर Dear Sir काशिफ के आईडी पे जाके आप मुझसे पर्सनली क्वेश्चन पूछ सकते हो। अब एक इंपॉर्टेंट बात रह गई, वो सुन लो क्या है, जो कि ओवरऑल आई थिंक मुझे लगता है कि आपको बता देना चाहिए। मुझे टाइम ज्यादा नहीं है, बहुत लंबी वीडियो बना दी मैंने आपके लिए, फिर भी सुन लो। एक सवाल हो सकते हैं आपसे वॉइस के, वॉइस का क्या रूल रहने वाला है, वॉइस का मोटा मोटा सुन लो। वॉइस की मैंने वैसे वीडियो बना रखी है, कंप्लीट वीडियो आप देख लेना, वॉइस बाय Dear Sir लिख के सर्च करोगे तो दो घंटे का वीडियो बना रखा है, आराम से देख लेना, पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी उससे, वो फाइनल है। दो तीन वीडियो बना रखी है, वो देख लेना। तो भाई वॉइस में क्या रूल रहता है? भाई वॉइस का सीधा सा रूल है, हमेशा मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी, हमेशा हमेशा कौन सी फॉर्म रहती है इसमें? मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म रहती है, इतना क्लियर कर लेना। अब मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा क्या सर इज एम आर के साथ भी आएगी? हाँ हाँ हाँ, इज एम आर के साथ भी आ जाएगी। क्या वॉज वर के साथ भी आ जाएगी? हाँ हाँ हाँ, वॉज वर के साथ भी आ जाएगी। क्या बीइंग के साथ भी आ जाएगी, अगर बीइंग भी हो सेंटेंस में? हाँ हाँ हाँ, बीइंग के साथ भी आ जाएगी। क्या हैव बीन के साथ भी आ जाएगी? हाँ हाँ हाँ, हैव बीन के साथ भी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी। यानी कुल मिला के मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ही इस्तेमाल होती है। तो अब पहचान बस ये करनी है कि कहीं कोई सेंटेंस पैसिव वॉइस का तो नहीं है। अगर पैसिव वॉइस का है तो उसकी पहचान ये हो सकती है कि इज एम आर के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हो, ठीक है। हो सकता है was were being has have been, इन सबके साथ भी थर्ड फॉर्म लगी हो, ठीक है। तो इसको बस देखने का एक आसान सा तरीका है। वॉइस के ऊपर ज्यादा मैंने क्वेश्चंस नहीं देखे हैं Error Detection के, टू बी वेरी ऑनेस्ट, लेकिन फिर भी आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं। तो इसके लिए ना एक काम बस इतना सा कर लेना, वॉइस की जो मैं वीडियो बता रहा हूं दो घंटे की है, वो देख लेना, चैनल पे मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, कहीं भी मिल जाएगी, वॉइस बाय Dear Sir लिख के सर्च कर लेना, तो ताकि आपकी ये भी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो मोटा मोटा मैंने आपको सब कुछ करा दिया है। इस तरह की वीडियोस और भी मैं आपको दूंगा ताकि आपके ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स और अच्छे हो जाए। कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए अब भी कॉमेंट करके बताओ, वही वीडियो मैं आपको दूंगा। जो सबसे ज्यादा कॉमेंट होगा उस टॉपिक पे वीडियो मिलेगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों नहीं किया, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो इसी तरह के मजेदार अमेजिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहे मेरे साथ, खुश रहे, स्वस्थ रहे, बाय बाय।